कि नाम है सर आप जी पिमले स्कौरव जी यह बता ये नौवाईने पूरे हो गाए सरकार को आप संतोष्ट हैं पूरी तरीके से पूरी तरीका किया है एक चुल किया है पल्लग जादतर बाजपा के लोग हम तो वैसा किसान बरके हैं जी तो बाजपा के लोग जादतर जे कرج्माप दीरे दीरे चल रहा है इसकी किए कि खजान हो उसको खाय मिला था मुक्म पंचर याकान रहा है बागिए किसानों को जब विजली ऑनलता गाज हमाई हूं नर्सिंपोर सेर्गे जनपाद में एज़ यहां परूरख मननात आने जाब हैं उनका आने का टाम है 10 scored 20 21 yes जिला चिकिस सालह जाके सो बिस्तर का जो अस्पतार बना जस्प करोड़ की लागत से उसका उदगाटन करने के बाद यहां जनपद मैदान आके सवा को संबोदित करें। करें। झाल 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 विकाथ पुरुष प्रमाजनिया तमाणाची मत्यप्रीश प्रिदांसाबा के अध्याच लग सिंपूर की माटी के सपूर आलने एंपी प्रजापती जी मंत्पर विवार्गमार मत्दे शासर्टे मंत्री एजिले के प्रवारी मंत्री बहियाच फरुल भार मरुटी भाहि तोसी से लाबच जी स्री मतीश संद्याजी गौसारा संचारतों को स्री रग्मीर प्रसाथ तिवारी, स्री मनोज अबस्ती, मेहंत बालगदाश जी मराज और स्री तेवं द्रपाश्परी यह हैं हमारे आदरनी मुक्त मंत्री जी देखिये आप चुनाओं के समय जब को आए सवा के संचार में मैंने कहा तक हमारे मेर परवसी लोटके बोले मैंधरी मुक्त मंत्री बनने के बाद मेर तोड़ी जी जाएगी कोई परवसी नहीं चुनाओं और नर्शिंपुर में कोई भेदवाव नहीं होगा सबसे पहले उन्होंने हमारे माननी एंपी प्रजापती जी को मद्य प्रदेश बिधान सवा का द्यक्ष बना कर देखा दिया कि नाव चुनाओं आज नर्शिंपुर एं नर्शिंपुरे चुनाओं तानियों थे ऐसे हमारे असस्वी वितास पुरोशाजने मुक्त मंत्री पुरोशाजने मुक्त मंचपर ग्राजबान वो सभी वरिस्ट जिले के कारकरता जिनोंने आठ महने पहले ऐसे वरिस्ट और जाबास साती सामने भी बैठने हैं जिनोंने नो महने पहले कॉंग्रेस को आशिरवाद दिया चिनवार को आशिरवाद दिया और बात आई कि अब कॉंग्रेस की सरकार आएगी 15 साल बाद ये मंचपर और सामने बैठे हुए हैं हम सब मिलके दूसरे के लिए तालीब जाते हैं आदनी शदे रुक्षमांतरी जी नर्सिंग पुर्जेलार भू अभी बूसरे लिए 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 बहुत बहुत पुरानी मेरे साती मेरे भाई अरशडर में मेरे साती और मंत्री मंद्र मेरे मेरे साती शुरेश पज़ोडी جी संसर्ट पे नहावश्मीरे साती रमेश्वर नीक जी, मैहत्री सरन तिवादी जी, हमारे विदाय सन्ज़न शार्मा जी, शीमधी सुनिता पतेल जी, डिवेंदर राजी, सुनीर जैस्पाड जी, दिन दियार निमोले जी, दिवान शेरेंदर पतेल जी, लखान शिंक पतेल ज विरे दूबे जी हमारे भूतपूर विदा है, समया कॉंग्रेस के नेताकर, कॉंग्रेस परिवार के सदसिकर, आधमीये बुदर्गों, बाईयों प्रहों। बहुत खुशी हुई नर्सिंपूर आकर, बहुत पुराना संबंध है आप से, आपको पडूशी के लाते, बहुत बहुत समय से ये संबंध है, मुझे याद है, नर्सिंपूर से किते सालों से घुजरते हुए, जब यह असल के टूटी-फूटी थी नर्सिंपूर, तो आज आज का पेचाना भी निक जाता है, जैसे चिलवारा निक बहजाना जाता है, आज नर्सिंपूर भी निक पेचाना जाता, यहाँ कर तो, मुझे 40-50 साल पहले की, अपनी जवानी भी याद आती हुए. पंदेरे साल बाद मैं आपके आश्रेवात से, मद्धी प्रड़ेष की जंता के अश्रेवात से कॉडूरorous की सरकार बनी. कॉडूररिस की सरकार पंदेरे साल बाद बनी. और बात ये जंता पार्टी में कैसा प्रदेश अमें सौपा? आप सुम्रेते पजापती जी को रुटमंती जी को ऐसा परदेश सौपा जा तजोरी खाली ये तो खुड कैते मैं नहीं कहते हैं जी खुड केते ते तजोरी तो खाली है ऐसा परदेश हमें सौपा जो पुरे देश में किसानों की आत्मातिया में न nel वन हमें स्वापा जो भ्रष्टाचार में नंबर वन ये ऐसा प्रदेश हमें स्वापा कौन सी चुनोती हमारे सामने नहीं थी सारे नौ महिने पहले सारे नौ महिने में दाई महिने तो निकल गए लोकसभा के चुनाब में आचा सहीदा में साथ मेले हमाले पास बचे का हम मत्य किसानों का करणा माप करना में किसानों का करणा हम नर्सिंफूर में भीस हजार तीन सो वाईस किसानों का करणा माप किया है और दूसरे दूसरे चरण में जो पात रहें उनका करदा मात किया जाएगा जो टीफोल्ट थे उनका करदा मात किया अब जिनके चालू खाते हैं जिनके चालू खाते हैं 50,000 तक का तो पात किया अब बाकी उनका करदा मात किया जाएगा पर आपको भी एक बात समाज नहीं है जब इस पर जाज हुई, कित्ते हजारों किसान, मत्य पदेश में कित्ते लाग किसान, जिनका एक खाते से जादा, किसी के तीन खाते, किसी के चार खाते, उनका च्या उपार, उनका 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 पर जब बारतीय जन्ता पार्टी ने कोई कहता है कि करदा माप में हुआ मध्य प्रदेश में 21 लाख के सा रोका करदा माप हुआ है। कि मुझ वर्ष बहुनर में दो नावद वाण लो कि पेडाने कान एफ हल्त थे मुं भर्ड चलता है इंका पहले पहले की चलता था हम पुझाई प्रधेश कंहल करने मुझे यह तस्वीर आफ़त के सामने, आप पेरेज गारे में नवर वन सबसे बड़ी चुनौती है, मुझे क्रिशी चेट की चुनौती है, पर क्रिशी चेट में हम क्राम तिलाना चाहते हैं, क्रिशी चेट में आपका घंणा उलो, घंणा के लिए भी नहीं ही दिलाएंगे कि किसा आप लियाय होता है, और उनकी क्रेशक्ती होती है, खरीदने की ताकत होती है, तो गाउं में केराने की दुगान का भी वेपार चलता है, हमारी आर्थिक गदिविदी बनती है प्रदेश की, जो हमारे प्रदेश की अर्थ मिवस्ता को मजबूत बनाती है, तो अंक्रिशी कि जो प्रदेशल में एक नई करांति दाएंगे, हमारे जो करने का छेद रहे हम विचार कर रहे, आपसे बेट के बात करेंगे, ताकि आप भी करें कि जो हमें कभी नहीं मिला अब मिलने जा रहा है हम किसानों बचन मन ने इसमें हम नहीं करांति लाएंगे पर सबसे बड़ी चुनौती तो हमारे नव जवानों की भविश्य की आज का नव जवान की अपनी दुनिया है हमारे भुरुगों की दुनिया कुछ और थे हमारे भुरुगों ने तो अपना जीवन काट दिया बिना सरक्य, बिना पानी के, बिना बिल्ली के पर आज का नव जवान जो इंटरनेट से जुड़ा है आज का नव जवान इसकी अपनी सोच है आज के नाजवान में एक तड़फ है आज का नाजवान कोई ठेका कमिशन नहीं चाहता आज का नाजवान तो वेबसाइट के मौका यार अपने हाथों को काम चाहता है और यही सबसे बड़ी चुनोती है जो नाजवान हमारे मद्यपदेश का मिमान करेंगे यही नाजवान जो हमारे देश का नेमान करेंगे यही नाजवानों का भविश्या से सुरक्षित ने रहा आज की नाजवान पेड़ी अगर अंधेरे में रही इनका भविश्या अंधेरे में रहा कैसे अपन मान होगा मद्यपदेश का कैसे रोजगार के नहीं मोखे बने, कैसे वेबसाई के नहीं मोखे बने, यह हमारे सामने चुनौती है, कि हमारी यह नई पिरी नौज़बान, जिन में एक तड़फ है, इंकी सोच है, इंका नजरिया, इंका ठिरिष्टिकोल है, इंकी दुनिया को चले, तो यह मम्सामने सबसे बरी चुरोफ ही है और यह रोजकार यह व्यावेफशाहिक के मोके बनीगे जब निवेश हायए आपके आगे लगिया ना NTP सिखाई काका ना लग तो क्या पर इससे क्या समस्य हालूई कैसे में आप साही कि नहीं मोगी मनें कैसे हम निया इंवेस्मेंट आए निया निवेश आए और निवेश तो तब आता है जब कोई प्रदेश को विश्वास करके विश्वास लेग आठ में किसी को बद्रे साल विश्वास लीथा खरा कर लिए 14 साल, 13 साल कर दरे सिपलन,bert नबेशान के ना थी कि मद्रे प्रदेश पी इत्ते अच्पसक्राइब लगे ने उसapi और बंद कर लंगिए तो यह हैं ये मारी सांगे चुनोती है, और मैं को सबसे जादा प्रह्ट भीता इंको देना है, हमने शाये साथ महिलों में अपने नीती और नियत का परीचा दिया, इदर सराख, और सराख. जिस विश्वास के साथ, आपने कॉंगरेस का साथ दिया, जिस विश्वास के साथ, आपने कॉंगरेस की गौर्डमेंट बनाई, हम ये विश्वास वहाँ नहीं होने देंगे. और आगे आने बादे समय में, मैं सुन रहा था, एंपी प्रजापती जी की बात, सुरिता जी की बात, आपने जो बहुत सारी बागे रख दी, कोई कसर बची है, प्रजापती जी, अब तो कोई कसर भी नहीं बची, तो लो, मैं तो आतमें ये कहना चाहता हूं, कि नर्सिंप चिन्वारा जी तो प्राश्विक्ता है, इसमें कोई शक नहीं है, आप तो बडूसी है, परिक्ता पुराना संबने आज, केवल मैं नर्सिंपूर नी आया, पुराना रिष्टा, और गहरा, और गहरा संबन जोडने आया हूं, और आपको इतना गहना चाहता हूं, कि आज सब्सक्राट करने आया पुराना है, परान याल पहले समय में नर्सिंपूर के इत्यास, नर्सिंपूर के विकास का एक नया इतियास बन एगा, और नर्सिंपूर, नर्सिंगपुर का जंडा छिद्वारा धित्ता हूंचा उड़ेगा ये मैं आप सब को जंदेना चाहता हूँ आप सब का बब बनवा इस बाग था मोजूद है जिला चिकित साले नर्सिंगपुर में अभी कुछ देर पहले माने निये मुख मंत्री जी स्री कमलनास सेंग हुद्राटन किया है लोगों से जल निक कोशिस करते हैं कि क्या उनके बाचार है कि हमारा सोहिम को हूआ है और एक अक्टूमर से जो मिल यूम बजली का बिल भी आपकोगा अच्छा और आपका करजा था करजा था का माप हुआ है अभी तो नहीं क्या हम दो लाग के दार्य इस पर आपको बोलना चाहेंगा जो कमेटमेंट करते हैं यह तो सत है क्योंकि जो बचन में बिनने बोला तो बचन करत जा रहा है उसमें पहले सोवी मान नहीं हो जाना के बारे मैं आपको पता है है यह मुकमन्ति चला रहा है उसके बहुत लोगो उकलाब हुगा है अब किसानों का ख़रे निया का अब किसानों से घ्राइज पचास जार तक पूराइगन था है पिर चालू खातों का करदे माप होगा, क्यांकि ये सब जानते खाली खाजाना है, अब धीरे धीरे होगा. अच्छा जैसे यहां के उद्गाटन हुआ है, इसको देख क्या आप कुछ कहना चाहिएंगे? अब उद्गाटन जा पहले कैसे पहले पहले? अब नया खोला है जो कीपूरे मत्यप्रदेश में, ऐसा लगजरी हॉस्पिटल, कोई भी नहीं है, अभी सरकारी, ये नमबर वन पर है, तो इस पर ये अच्छा का पहले आज हुआ है, जो आज हुआ है, जो आज हुआ है, जो सरकार कुछ तो कर रही है, तो सब को तिकता है, जो 9 महीन है, वो सफ़र ता पूर बाट, कोशना है, जो नहीं है, बागी समस्च पर रखती है, कितने काम हूंगे, कितने नहीं होंगे, कितने सही है, कितने नहीं है, मुख्ध मंत्री जी ने जो बोला है उनने पेले भी बोला है कि हमारा काम काम करना है। बागी ज्वटेबाद करना है। वास्तिकता मैं वो काम कर रहे हैं और वो जो भी काम रहे हैं है। उनको भी जल्द से जल्द पो mathной過 गराइगी। रोजगार की बात करें तो रोजगार के लिए हो अभी बाहर से कुछ उद्धियोगों की बात चल रही है और यहां इसमें इन्होंने बताए कि इसे 15 साल के साफसंकाल में होस्ते जो ऐसे उद्धियोग है इस नरसंगपुर जिलिया के अमद्यप्रदेश की इस सासन में बंद कि अनिष्ट ही कि रोजगार को रहत ज्यादा ज्यादा रोजगार लुगों को देंगे जितना हमाई इस पूरी को घरिये जितने जल्दी से जल्दी के सान का तक किसानों के किसानों का करज माफ हुआ है। हमारे भी वेक सी किसानों की करज माफ हुआ है। पजास षजार तक ऐस। तक आठी मिकमंधृ जी कहा है। किसaso किसान की किसान का करज माफ हो गा तो न отлич किसान का करज माफ मुक्मंतरी करें शौनाओं कर भाएं किसान का 2 لاग कुछ ही हुआ होगा क्योंकि बहुत से चार चार पांच पांच बैंकों से जो किसानों के नाम आ रहे हैं अभी उसकी भी छानवीन चल रही है और अभी कुछ चुनाओं के कारण भी कुछ साथ से खड़ी हो गई है लेकि निश्चत है कि दो लाग तक का किसान का कर्ज माफ होगा दो लाग से अध करड़ माफ और डो लाग का करज माफ तक का का 2 लाग का कशान वह चौ जैथ से बिसक्शो पहले लुडिए हम करेंगे हर पांच लाग किसां करदेश के प्रभाशा को गए מת कोने बोला था का इस Freeze है क्रजमा लेकिन ओना की परदीश कर्षित हों ठूच लाग कि कि 2 लाग का ही एक जाद कर्ज कर्ज माफ होगा त् समय के और इंतजार करना पड़ेगा और इनकी समस्य जो थी उन्हें कुछ समस्य नहीं इनके व्लॉक में सब बढ़िया अच्छा चल रहा है केमरामेन आविद खान के साथ तारिक मैं चूरी की रिपोर्ट रगाजी मीडिया